कि वीडियो कॉन कंपनी की टीउय को फिलाल इसमें गर पी करना चाहते हैं कि इस तरह से किसी ने म Here सूसिस टीविये है तो और नहीं ह необход तो लाकए हमको दिए ए तो चलिए देखते हैं उन्होंने किया इसका घृष्मिक्त इस स्तिती है, इसकी ठीक है? तो आपको देखते हैं, उससी पहले जूस्तों अगर आफ आचलब पना है, चनल को सब्सक्राइब जरु करें, और वीडियो अचल आपके ज़रू करें, ठीक है? तो चलते हैं, टोस सब्से पहले टीवी की कमपनी लेकिन कमपनी इसको ही मतलब नहीं है तो अब यह दिखाते हैं सरक्ट को और किस तरह से इसको जाम किया हुआ था और यह किस तरह से खोली हुए टीवी आपको देखिए मैं आपको दिखाता हूं तो यह रहा टीवी आपका अपना है ठीक है तो यहीं टीवी है और इसमें जमपर लगा के दोस्तों यहाँ पर जाम किया गया थे टीवी के स्कुरू को लेकिन यह देख सकते हैं जमपर वगरा सब कुछ उखाड़ा गुए है इधर यह टाइट जो हम करते हैं जब इसकुरू का इसक में घाट तूड जाता है जो इसकुरू वाला जगह तूड जाता है तो इस तरह समझाम करते हैं लेकिन इसमें सब कुछ हटा दिया गया है लॉकिंग सिस्टम खोला गया था तो आईए देखते हैं कुछ रिस्पांस देखने को मिलता है देखने वाकिर किया किया इन्होंने तो ऐसे तो वायर वायर कि कस्टमर जब खोलते हैं तो वायर तो तूठी जाता है लेकिन यहां पर कुछ नहीं यहां पर सब कुछ ठीक है सभी वायर ठीक है तो इन्हें मेरे हिसाब से साथ ज्यादा कुछ ठीडखाई नहीं किये सोल्डर वगरा लगाने को तो प्रयास किया है लेकिन हो नहीं ही तेक कि तौफ यह डिखना तो ऐसे हैं यहां पर यह डिखाता हूं किस तरह ड्राई है तो इसका झो मिलें ज्यादा तरह यह हैं यह पार चलुद नहीं नटीर और असी तरह तरह से यहां साउन डाइसी भी देख सकते हैं यह साउंड आइसी का भी पिन जो है की ड्राई है तो बस अपना कैमरा कम जो हो है नहीं तो बिल्कुल क्लियर आपको दिख पाता तो वाई लोग आप सो बस सपोर्ट करते रहें नहीं तो कैमरा आने में काफी जाज समय लग जाएगा ठीक है जितना अधिक से अधिक आप लो फिर को और लगाते हैं पावर में देखने में क्या रिस्पॉंस मिलता है फिर उसको ड्राइव अगरा हम सही करेंगे इसको जो भी है तो स्रीज में लगा है तो स्रीज वाल हुमारा ओन है और मीटर से जरा मैं आपको दिखा दू रिडिंग इसकी सप्लाई हमारी बन रही लेजा नहीं पावर की इंडिकेटर इसमें जल रही दिखें आहिए और टो चल रही है और कुछ आप तो इस तरह से कुछ हमने अपना ब्लैक वाइर अर्थ पर लगा दिया है तो थोड़ा से ऊपर चाहिए कैमरा ठीक है तो यहां पर अपना लगा दिया अर्थ पर मीटर क को 200 बोल्ट क intentions पर 15 बोल्ट दूसरे डाइवत पर चेक're तो 8 बोल्ट और यह तीसरे दंबर पर 24-25 वहर्ट के लिए ग्ज़क्न के लिए कि और यह 110 ब्लट 11 ब्रभाघ्मb sacrifica डूसरा वाला सिस्टम के लिए तीसरा वाला वर्टिकल के लिए जरहना कराएगा नंगा कि पथे hog मेण सप्लाई पहुंच रही है वहाँ बूसर पाउन लगता नहीं पहुंच रहिए अब голू जी доказ लिए तो पाँच बोल्ट की सप्लाई हमारी होंपी मिल रही इसलिए क्योंकि ह्मारा इंडिकेटर जल रहा है आगेWhy करने वाल है । इसमें आगे बटन दिया गया है आगे से बतन लगाया गया तो बटन दबाते है बटन दबाने पर टीवी ऑन तो हो चुकी है इस्टेंड रिलीज हुई है सप्लाई ऑन होने का सबसे पहला जो है कि आप जान लीजिए कैसे पता चलता है ऑन हुई पहला तो फिला मेंट जलने लगेगा उससे और 180 वोल्ट की सप्लाई आपकी बन जाएगी तो कितना बन रहा है यहाँ पर 180 वोल्ट की सप्लाई इससे इपता चलता है कि मारी ओन हो चुकी है देखते हैं लाइट आती है नहीं टीवी पर तो कस्टमर लाया क्यों है यही अब समस्या हो रहे है कि कुछ समस्यात होगी क्योंकि लाने का मतलब तो होगा कुछ ने कुछ समस्या इसमें और हो समस्या कुछ ऐसी है दोस्तों यह यह देख सकते हैं विल्कुल पूरा वाइट स्रीज में लगाया हुआ है इसलिए ऐसे तो यह कम करते हैं विल्कुल यह कम कर दिया है अब आनुहन दीजिए इसको देखते हैं तो अब भी एस्टी बिल्कुल कम है तो इस तरह से नहीं से मारा अर्थ की समस्या होगी देखते हैं जरा ड्राइव अगरा बहुत सारे इसमें सभी ड्राइव को करते हैं उसके बाद बेस कुछ चेक करना विल्कुल ना भूलें एक बार बेस को भी देख लेते हैं कहीं बेस में कुछ समस्या कि इसमें ड्राइव तो नहीं है कोई भी समान है ओक्य है और इसमें यह समस्या इस ट्राइश्टर तभी आती है लेकिन सबसे पहले हम ड्राइवाला चेक करते हैं ड्राइश से अगर हो जागा तो ठीक नहीं तो यह चेक करेंगे भी हम यहापे 9 वोल्ट की सब्लाइब आने चाहिए 9 वोल्ट आता है या नही तो सबसे पहले हम ड्राइश जो है सबको सही कर लेते हैं ठीक है तो करते हैं फटा फटा फटाइश ड्राइश की सोल्डिंग कि सोल्डर भाई साब आप आजाईए तो पहले इधर सही शुरू करते हैं तो कि यह अगर ज्यादा देर तक इसको ऐसी छोड़ देंगे तो इसलिए डूलेगा तो हमारा इस्टियार भी खराब हो जाएगा तो इसी समस्या के लिए टीवी आई है बिल्कुल वाइट जो आ कि खुज-खुज के विल्कुल आपको ड्राई जो है उसको सोल्ड कर देना है तो मैं कर लेता हूं ज़रा खुज-खुज के तो पिर दोस्तों उस समय कस्टमर के आजाने को जा से जो कि उस समय की идет को mute कर दिया गया है तो मैंने जो कि सारे dry को clear किया ज़हां ओपने को चेक कर रहा हूं तो यहां पर response क्या मिल रहा है कि 180V की supply की जगा हमारी 22 volt की supply या रही है यह बस जिसके वज़ाद से हमारा हलका फिक्चर भी दिख रहा था हमको लेकिन सप्लाई बहुत कम है तो उसके लिए मैं करने के आवाला हूं 180 बोल्ट की और अर्थ की वायर अलग से जोड रहा हूं तो यह मेरे पास एक 1876 जिसको हम बोलते हैं यह वायर का नंबर है 1876 तो इस वायर से मैं अभी जोडने वाला हूं लिए वायर से जो हमारा बलू क्लर का वायर है उसे माइनस अर्थ मतब ग्राउंड बनाऊंगा ठीक है मायरे इस नहीं ग्राउंड ठीक है तो अब इस वायर को जोडने के बाद हम बेस पर जोड़ेंगे 180 और ग्राउंड पर तो जो हमारा 180 बोल्ट की सप्लाई यहां नीच सही होती है या नहीं और इसमें हमने 1815 का टाइश्टर चेंज करने से पहले यह अपना सप्लाई चेक कर लिया जिसके वज़े से यह हमारी गारे इसको अगर लगाने की बाद देखते हैं क्या रिस्पांस मिलता है सही होती है या नहीं समस्या वैसे तुम्हेरे साफसी हो जा जाहिए क्योंकि कि एक सॉसी बोल्ट का जो है कि अगर नहीं मिलेगा तो इसी तरह से लाइट आती है ठीक है रिटेस्ट अगर आप बहुत कुछ देखने को मिलता है लेकिन इसमें रिटेस्ट देखने को नहीं मिला सब बिल्कुल वाइट लाइट आ गई तो लगाते हैं पार में और आपको दिखाते हैं क्या रिस्पांस मिलता है हमको तो आपको डिस्प्ले दिखाते हुए तो इस समय बिल्कुल लाइट बिल्कुल कम है तो यह अश्टी बढ़ाते हैं अपनी तो यह अश्टी बढ़ा के देखते हैं तो देख सकते हैं यह हमारी लाइट विल्कुल फस्क्लास है circuit के हिला डुला के देख लेते हैं दोस्तों तो कोई समस्या नहीं है circuit हिला डुला के देखने पर भी विल्कुल first class है तो यह समस्या हमारी सही हो चुकी है तो ठीक है दोस्तों बिलेंगे नए वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ अब इसको हम टाइट कर लेंगे विल्कुल first class कोई दिक्कत नहीं है thanks for watching दोस्तों धन्यवाद और दोस्तों मारे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें